हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सरयाम दिन के उजाले में खनन माफिया अव्वेद रूप से बजरी के भरे डंपर ट्रेक्टर टोली तेज रफ्तार के साथ सड़कों पर लेकर दोड़ते हैं जिसे पुलिस सफा नजर अंदास करती नजर आ रही है यहां से रेद बजरी के वहान आसानी से दिन धलते ही पूरी रात तक दोड़ते हुए नजर आते हैं जिसे पुलिस की कारेपनाली पर भी लोग शक कर रहे हैं प्रतीबंद के बावजूद अव्वेद खनन हो रहा है बजरी माफिया संदेराव थाना शेत्र के गाउं में रेद बजरी परिवहन कर रहे हैं इसको लेकर लोगों में पुलिस परशासन के प्रतीब भारी रोश है लोगों का कहना है कि इस मसले पर कई बार पुलिस परशासन को अफगत कराया गया इन्होंने बताया कि अवेद रूप से बजरी परिवन कर रहे वान चालकों ने खागडी बागडी नदी पर नरेगा की मत से निर्वान करवाई गई रपट को भी शतिकरस्त कर दिया, साथ ही नदी किनारे शमशान घाट को भी नुकसान पहुचाया है, और रादबर तेज र आवे खोकले साबित होते नजर आ रहे हैं, अवेद रूप से बजरी खना नोर्ट परिवन को रोकने के लिए पुलिस पुरी तरह से गंभीर नहीं है, जैदेव सिंग राणावत, अध्यक्ष मारवार, गोडवार, जन कल्यान, सेवा समीती, जागरुक टीवी के लिए सां आव से खास रिपोर्ट